जय हिंद साथियों, मैं बिन सर, कैसे आप सब साथ बहुत अच्छे से होंगे। ये SSC GD का बहुत जल्दी आप सबके सामने एक कट ऑफ रिजल्ट आ जाएगा और आप सबको मेडिकल के लिए अभी से भाई प्रिपेयर करना पड़ेगा। बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि दो तीन महीना लग जाता है ठीक होने में। बहुत सारे बच्चे एकदम परेशान होंगे कि उनको जले का निशान होगा, कटे का निशान होगा, ऑपरेशन का निशान होगा, टैटू का निशान होगा, बर्थ मार्क उनको जन्म से ही निशान होगा, तो भाई उसमें परेशान होंगे कि हम पास हैं या फेल हैं। आज उसी का पूरा डाउट्स आपका हम क्लियर कर देंगे अगर ये वीडियो आप लास्ट तक देख लेते हैं, क्योंकि हमारी वीडियो तो बहुत छोटी होती है, फिर भी अगर थोड़ी सी लंबी हो जाए तो हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन आपको पूरा डाउट्स आपका क्लियर कर देंगे। ये वीडियो देखने के बाद आपके अंदर कोई डाउट्स रह ही नहीं जाता है और आपको बेस्ट सोल्यूशन भी मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, किसी भी टाइप्स का ऊपर से लेकर नीचे तक आपके बॉडी में कहीं पर भी ऑपरेशन हुआ होगा, चाहे आपका पथरी का, चाहे आपका गिल्टी का, चाहे आपका अपेंडिक्स का, चाहे हाइड्रोसील का, चाहे आपका बवासीर का, किसी भी चीज का एक्स वाई जेड जो भी आपका ऑपरेशन का निशान है, केवल आपकी वो बीमारी अगर ठीक हो गई है तो मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे बहन, आप ऑपरेशन के निशान से परेशान मत रहो, हंड्रेड परसेंट आप मेडिकल में पास हैं। दूसरी बात यह है, बहुत सारे बच्चों को चोट लग गया होगा, हो सकता है कि हड्डी टूट गई होगी, तो भाई कुछ भी हुआ होगा, जो चोट लगने से पहले जिस तरीके से आपका शरीर का बनावट था, अगर उसी रूप में आपका वो चीज आ जाता है जिस पार्ट में चोट लगा है, निशान है, तो आप एकदम मेडिकल में पास हैं। स्किन पे जो निशान पड़ा उससे आपको घबराना नहीं है। दूसरी बात, अगर आपको जन्म से ही कोई बर्थ मार्क है जिसको लक्षण बोलते हैं, अगर वो है, वो ब्लैक कलर का होता है, हल्का सा सेहुआ कलर का भी होता है, उससे भी आपको परेशान नहीं होना है, आप एकदम पास हैं। बहुत सारे बच्चे पहले मोटे होते हैं, बाद में पतले हो जाते हैं, स्किन पे स्ट्रेच मार्क हो जाता है, उसको भी आपको अपने दिमाग में नहीं रखना है, आप पास हैं। जल गए हैं, अगर आपका ये फेस अगर खराब नहीं हुआ है, ये हाथ जो दिख रहा है वो नहीं खराब हुआ है, बाकी अगर पीठ में है, पेट में है हल्का फुल्का निशान जो कि बहुत ज्यादा आपका मांस नहीं जल गया है, आपका स्किन ही केवल जली है, उसका निशान है, लेकिन सफेद दाग की तरह अगर निशान नहीं है तो आप पास हैं। केवल सफेद दाग नहीं होता पास, तो सफेद दाग नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, बहुत सारे बच्चों का एक चीज का डाउट्स रहता है कि भाई हम तो छोटा सा हमारा टैटू है, हम तो अपना नाम लिखा रखे हैं, एक लेटर है, पास होंगे फेल होंगे, फेल होंगे आप। बहुत छोटा सा सिंबल, धार्मिक सिंबल जैसे ओम वगैरह हो गया, और यहाँ पर अगर बना हुआ है इस जगहों पे, तो 50-50% का आप रिस्क ले सकते हैं, 50% पास हो सकते हैं, 50% फेल हो सकते हैं। लेकिन मेरे भाई, मेरे दोस्त, कोई भी एक लेटर हो, दस लेटर हो, अक्षर हो, नाम हो, चाहे बड़ा सिंबल हो चाहे छोटा सिंबल हो, मेरे दोस्त, मेरे भाई, अगर आपको लगता है कि आप फिजिकल पास हो जाएंगे, आपका नंबर अच्छा है, आप मेडिकल तक जा सकते हैं, तो आप प्लीज़ उसको रिमूव करवा लीजिए, नहीं तो आप फेल हो जाएंगे। तो ये है, अगर इसके बाद भी अगर आपको कुछ डाउट्स रह जाता है तो बिंद हेमंत मेरी इंस्टा आईडी है, उस पर आप कमेंट्स करें, आपको हम ज़रूर रिप्लाई देंगे। नहीं तो इस वीडियो के आ, मतलब मैसेज बॉक्स में आप कमेंट्स करें, तब भी हम आपको रिप्लाई देंगे। दूसरी बात यह है कि अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय सत्यम सर।